जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Hare Krishna Vastu tips में, जहाँ मैं आपके लिए कुछ खास ऐसे ज्योतिष उपाय लेकर आती हूँ जिनको करके आप अपने जीवन के समस्त कष्ट और परेशानियों को दूर कर सकते हैं। आज मैं आपके साथ एक ऐसी स्टोन की जानकारी लेकर आई हूँ जिसे आपने कई बार सुना होगा और उसके को धारण करने के क्या नियम हैं और इसको धारण करने से आपको क्या फ़ायदे होते हैं। अगर मैं आपको कहूँ कि ये ढाई सौ का रत्न धारण करते ही बना देगा करोड़पति, पैसों से भर जाएँगे घर, हर जगह होगी प्रॉपर्टी और फटाफट खरीदें इसे। जी बिल्कुल बिल्कुल सही बात है इस स्टोन के साथ। जानते हैं वो स्टोन कौन सा है? वो है हमारा गोल्डन पायराइट। पायराइट स्टोन जो है वो धन को आकर्षित करता है, धन की देवी को आकर्षित करता है। इसे धारण करने के सच में बहुत सारे अचूक से फायदे हैं, ऐसे फायदे जो आपने सोचे भी नहीं होंगे। अगर किसी से पूछा जाए कि क्या तुम धनवान बनना चाहते हो, तो इसका सीधा सा जवाब सुनने को मिलता है। ये भी कोई पूछने की बात है? लोग कह देते हैं पूछो मत, अगर भाई कोई जुगाड़ है तो बता दो। ऐसे में कोई बताए या ना बताए, मैं आपको बताने जा रही हूँ वो जुगाड़, वो है गोल्डन पायराइट्स। पायराइट्स का ये स्टोन जिसे आप पहन के धारण करके धन से जुड़ी समस्या को दूर कर सकते हैं। जी बिल्कुल, बहुत ही खास और विशेष होता है ये स्टोन, इसलिए कि देखिए स्टोन तो हमारे समुद्र मंथन से ही निकले हैं। बहुत पहले हमारे शास्त्रों में इन स्टोनों की जानकारी हमें मिल चुकी थी, मगर अब धीरे-धीरे ये जैसे कि हमारी एजुकेशन बढ़ती जा रही है, उसके ज़रिए से ज्योतिष शास्त्र के ज़रिए से हमें इन क्रिस्टलों की नॉलेज मिलती जा रही है। तो ये जो पायरेट स्टोन्स है, ये क्रिस्टल, ये बहुत ज़्यादा धन को आकर्षित करने वाला होता है, स्वास्थ्य से जुड़ी हुई समस्याओं को दूर करता है, जीवन में आपकी कैसी भी समस्या है वो दूर होती है। इसके लिए सबसे अच्छी बात तो ये ना कि आपको कुंडली एनालाइज नहीं करानी होती। कोई भी व्यक्ति कोई भी पहन सकता है, चाहे वो स्त्री हो, चाहे पुरुष हो, चाहे स्टूडेंट्स हो, बच्चे हो, कैसे भी जीवन में उसके किसी भी प्रकार की समस्या हो वो इसे धारण कर सकता है। धन से जुड़ी समस्या हो तो आप इसे पहन सकते हैं। व्यापार में वृद्धि नहीं हो रही तो आप इसके रॉ क्रिस्टल्स को भी अपनी ऑफिस में रख सकते हैं। अगर आपका पढ़ाई में फोकस नहीं है, आप एग्ज़ाम बार-बार दे रहे हैं, एग्ज़ाम में सफलता नहीं मिल पा रही है, तो भी आप इसका ब्रेसलेट पहन सकते हैं। और लेडीज़ तो इतने सुंदर लगते हैं ना, इसकी ज्वेलरीज आप इसे धारण कर सकते हैं, कानों के इयरिंग्स बना सकते हैं, गले में पैंडल, हाथ में रिंग, कैसे भी आप इसे धारण कर सकते हैं। इसका ब्रेसलेट बना के पहन सकते हैं, छोटा सा पैंडल्स आप किसी भी तरीके से धारण कर सकते हैं, कुछ भी आप इसे पहने, बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट लगती है इसकी ज्वेलरीज, एक्सेसरीज आप इसे धारण करके देखें, बहुत ही ज़्यादा सुंदर, फॉर्मल, कैजुअल, कैसे भी। तो इसे धारण करने के बहुत सारे विशेष महत्व हैं। इसे धारण आप किसी भी समय कर सकते हैं, शुक्ल पक्ष का दिन होना चाहिए और इसे आप किसी भी उंगली में अपने अकॉर्डिंग पहन सकते हैं, जिसमें आपका दिल करे आप इसे पहने, तर्जनी में, अनामिका में, रिंग फिंगर में या छोटी कनिष्ठ उंगली में।
गुरु, मंगल, शनि, राहु, केतु किसी को भी शांत किया जा सकता है इस स्टोन को धारण करके। मंगल को भी रिप्रेजेंट करता है, सूर्य को भी रिप्रेजेंट करता है, इसलिए कि ये एक ऐसा खनिज पदार्थ है जो ज़मीन से खोद के निकला है और ये जो रत्न है, ये जो क्रिस्टल है, रत्न शास्त्र के अनुसार ये बहुत ज़्यादा जीवन की समस्याओं को दूर करता है। इसे अगर आप धारण करते हैं सही तरीके से तो आपके जीवन की काफ़ी सारी परेशानियाँ दूर होती है। अगर आपका पैसा कहीं फंसा है और आप चाहते हैं कि बस आपका वो पैसा वहाँ से निकल जाए और आपको मिल जाए, तो इसका पैंडल ज़रूर से ज़रूर धारण करें। पैंडल जब आप धारण करते हैं तो आपका जो धन आकर्षित होता है और आपका पैसा कहीं अटक गया मार्केट में, वो आपको मिल जाता है। आप इसे भाग्य ताबीज़ भी बोल सकते हैं, ताबीज़ की तरह, जिसे कि लकी पैंडल कहा जाता है और लकी पैंडल के रूप से इसे जाना जाता है। इसे लकी पैंडल को आप धारण कीजिए, फिर देखिए आपका भाग्य आपका साथ कैसे देता है। और ये बेसिकली आपके हृदय चक्र के पास होता है। जब ये हृदय चक्र के पास होता है तो इससे आपका भाग्य एक्टिवेट होता है और आपके भाग्य जब एक्टिवेट होता है तो आपका पैसा कहीं अटका है वो वापस आपके पास आता ही आता है। इस तरह से आप इसे धारण करें। अगर आपके पास पैसा टिक नहीं रहा है, धन से जुड़ी समस्या, मतलब कि आपके पास पैसा आ रहा है पर्स में मगर रुकता नहीं है, खर्च हो जाता है, तो आप इसे छोटा सा क्रिस्टल ले लें, बिल्कुल छोटा सा, और इसे आप अपने पर्स में रखना शुरू कर दीजिए। फिर देखिए आपका पर्स कभी भी खाली नहीं रहेगा, उसमें पैसे ज़रूर रहेंगे। सुनहरे कलर का ये रंग का जो क्रिस्टल है इसे आप पर्स में रखें। ये लक मैचिट स्टोन भी कहा जाता है, जिसे कि आप इसे अपने पास रखते हैं, पहनते हैं तो इससे आपके पास पैसा कभी भी खाली नहीं रहता, आपके पर्स में पैसा रहता ही रहता है। पायरेट स्टोन पहनने से सुख और समृद्धि में भी वृद्धि होती है। घर में आप एक लक्ष्मी वेदी बनाएँ, वहाँ पे इस तरह के क्रिस्टल्स रखें, कुछ इत्र लगा दें रोज़, और रोज़ आप पाँच मिनट वहाँ पे बैठें, माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करें और बोलें कि आपके पास बहुत सारा पैसा आ रहा है, आपके घर में सुख समृद्धि है। इस तरह से वहाँ इत्र लगाएं। इस पैराडाइट स्टोन पे क्रिस्टल से रॉ फॉर्म में भी मिलता है ये, वहाँ रख के आप लक्ष्मी वेदी पे रोज़ प्रार्थना करें, फिर देखिए आपके पास पैसा आता ही आता कैसे। इसे वैसे फूल्स गोल्ड भी कहा जाता है, इसलिए कि जो पीले रंग का होता है ये बिल्कुल गोल्ड की तरह लगता है। शाइन और इसकी चमक आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल गोल्ड की तरह फील होता है, तो इसे फूल्स गोल्ड भी कहा जाता है। राहु को भी ये प्रेजेंट करता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका कोई पुराना कर्जा है जो दूर हो जाए, तो उसके लिए भी आप इसके ब्रेसलेट या रिंग पहने, जिससे कि आपका राहु से छुटकारा मिलता है, आपका राहु स्ट्रांग होता है और साथ में आपका कर्ज भी दूर होता है। अगर आपके पास कर्ज है, काफ़ी समय से आप देनदारी चाह रहे हैं कि हो जाए, नहीं हो पा रहा, आर्थिक हालात ही आपके सुधर नहीं रहे, तो ज़रूर से ज़रूर आप इस मैग्नेट पत्थर को धारण करें। ये वो मैग्नेट पत्थर है जो धन को अपनी ओर आकर्षित करता है, धन को अपनी ओर खींचता है। एक बार आप इसे धारण करके देखिए किसी भी तरीके से, आप खुद महसूस करेंगे कि धन से जुड़ी हुई कोई भी समस्या आपके जीवन में चली आ रही है वो अवश्य दूर हो रही है। छोटा सा पैकेट मगर बड़ा धमाका। अधिक जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पे मैसेज करके मुझसे संपर्क कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और अपना फीडबैक भी ज़रूर लें। फीडबैक देते हैं तब बहुत अच्छा लगता है। कमेंट्स बॉक्स में जय श्री कृष्णा भी ज़रूर लिखिए और ये छोटी सी चीज़ ज़रूर से ज़रूर धारण करके आप मुझे आजमा सकते हैं। जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।